नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पे। दोस्तों देखिए, NBCC की बात करें जो कि एक ब्लू चिप कंपनी है और ये काफ़ी अच्छी बात है आपके लिए, ब्लू चिप कंपनी इतने सस्ते प्राइस पे उपलब्ध है आज की डेट में। और इस शेयर की बात करें तो पिछले कुछ दिनों से इसमें लोगों के लिए बहुत ज़्यादा परेशानी भी देखने को मिली, लेकिन अब शेयर में वापस एक अच्छी रिकवरी आती हुई नजर आई है। क्योंकि अगर हम बात करें तो जब मैंने इस शेयर आपके लिए सजेस्ट किया था, इसका एनालिसिस भी आपके लिए दिया था, तब मैंने आपसे बोला था कि आप इसको होल्ड करके रखिए और उसका प्राइस उस समय लगभग थर्टी एट रुपीज़ के अप्रॉक्स था। तो वहां से देखें तो आपको शेयर में काफ़ी अच्छे रिटर्न देखने को मिल चुके हैं, जो कि अगर देखें तो आपके लिए लगभग चौबीस परसेंट के रिटर्न आज की डेट में देखने को मिल रहे हैं। स्टॉक की बात करें तो इसने छः मंथ में आपको रिटर्न निकाल करके दिए हैं अप्रॉक्स सेवेंटी परसेंट, जो कि काफ़ी अच्छी पॉजिटिव बात होती है किसी भी स्टॉक के लिए और इन्वेस्टर के लिए। दोस्तों अगर आपने अभी तक अपने चैनल के लिए सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, आपका अपना है। कमेंट बॉक्स में जरूर कुछ ना कुछ बोला करें, पढ़ के अच्छा लगता है। वीडियो को लाइक जरूर करना अगर आपको पसंद आती है तब। एक महीने के चार्ट में आप देखेंगे यहाँ से शेयर ने कितनी शानदार आपको रिटर्न निकाल करके दिए हैं। आज की डेट में भी आपको दस परसेंट के प्रॉफिट में नज़र आ रहा है ये स्टॉक। और वहीं अगर बात करें इसके मैक्सिमम चार्ट में तो यहाँ पे आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी कि एक पेनी स्टॉक था जो कि पाँच छः रुपए के प्राइस से आपको ऊपर की तरफ चलते हुए दिखा और बीच-बीच में गिरावट भी देखने को मिली। तो यही चीज़ होती है मेन, जो पेशेंस आपका चेक करते हैं वही पेशेंस यहाँ पर भी इसने शुरू में लगभग एक साल तक चेक किया, उसके बाद इस स्टॉक में आपको बड़ी तेजी देखने को मिली, लेकिन उसके बाद एक बड़ी गिरावट भी हुई और कुछ गिरावट आपको यहां से जो गिरावट हुई वो कोविड की वजह से गिरावट देखने के लिए मिली, वरना स्टेबल यहीं से ये शेयर हो चुका था, लेकिन ये कोविड की वजह से गिरावट हुई। लेकिन उसके बाद आप देखेंगे वापस से शेयर में एक बड़ी रिकवरी नजर आ रही है कंपनी के अंदर भी। तो अभी तक अगर देखें ओवरऑल तो आपके लिए लगभग साढ़े छह सौ परसेंट से ऊपर के रिटर्न देखने के लिए मिल रहे हैं, जो कि एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के लिए काफ़ी अच्छे रिटर्न हम कह सकते हैं, क्योंकि कंपनी अच्छी है, गवर्नमेंट टेकिंग कंपनी है। और इस समय अगर देखें तो जितनी भी पीएसयू सेक्टर की कंपनियां हैं सभी में बड़ी तेजी आपको देखने को मिल रही है। और इस समय गवर्नमेंट ने अभी तक दस कंपनियों के नेम अनाउंस तो नहीं किए हैं, लेकिन उन्होंने ये बात जरूर बोल दी है कि वो दस कंपनियां और हैं जिनको अपनी वहां पर हिस्सेदारी वो कम करने वाले हैं। अगर इसकी बात करें NBCC की तो आपको देखने को मिल रहा है NBCC limited is a blue chip Indian government enterprises, is it is under the Ownership of ministry of housing and urban affairs government of India, जो कि आपके लिए एक अच्छा पॉजिटिव साइन होता है जब भी गवर्नमेंट की बात आती है। वहां पर आपके पैसा डूबने के जो चांस हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि डूबना नहीं होता है। और वहीं अगर देखें यहाँ पर इनकी काफ़ी सब्सिडरी कंपनियां भी आपको दिखाई दे रही हैं। अगर कंपनी के फाइनेंशियल कंडीशन की बात करें तो अब धीरे-धीरे काफ़ी अच्छी रिकवरी मोड में आपको इनके फाइनेंशियल देखने को मिल रहे हैं। सितंबर क्वार्टर भी देखें तो यहाँ पे आप देखेंगे और यहाँ पे देखेंगे तो आपको काफ़ी चेंजेस नज़र आएगा। क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी और ईयर ऑन ईयर भी आपको काफ़ी बेहतर परफॉर्मेंस देखने के लिए मिल रही है। तो इसी तरह से आप अनुमान लगा सकते हैं अभी इनका क्यू फोर का रिजल्ट और हमें देखना चाहिए एक बार किस तरह का रहने वाला है। लेकिन अगर ओवरऑल बात करें इस शेयर की तो आप इसमें अपनी होल्डिंग मजबूती के साथ बनाए रख सकते हैं। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के नज़रिए से आपके लिए एक बेहतरीन शेयर है जो कि आपको एक अच्छे प्राइस पे पेनी स्टॉक अगर आप प्रेफर करते हैं तो उसके हिसाब से देखा जाए तो आपके लिए शानदार मौका है यहाँ पर बड़ा पैसा बनाने का। लॉन्ग टर्म में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो आप वापस से देखेंगे ये शेयर आपको हंड्रेड रुपी के ऊपर वापस से जाता हुआ नजर आएगा। लेकिन इसके लिए आपको टाइम देना होगा, पेशेंस के साथ बने रहना होगा, तभी आप ये चीज़ें पॉसिबल होते हुए देख पाएंगे। डिविडेंड यील्ड की बात करें जो कि आप बोल सकते हैं एक तरह से ना के बराबर, लेकिन फ्यूचर में आपके लिए वहां पर देखने को मिल जाएगी क्योंकि कंपनी अब धीरे-धीरे प्रॉफिट की तरफ बढ़ रही है। शेयर के बावन वीक के हाई की बात करें तो जो कि आपको फिफ्टी फोर रुपीज़ देखने को मिल रहा है और लो की बात करें तो अठारह रुपये साठ पैसा, जो कि आप समझते हैं कि पिछले साल कोविड के बाद रिकवरी मोड में बनना है, इससे भी कम आपको ये देखने को मिलता। और 54 का हाई इसने हाल फिलहाल में ही बनाया था जो कि अब आपको वापस से ब्रेक करते हुए दिख जाएगा, लेकिन कुछ टाइम आपको स्टेब्लिश होने के लिए देना होगा और अपने पेशेंस के साथ बने रहना होगा। क्योंकि अगर देखें तो इसी तरह से आप देखेंगे अभी लोग IRFC जो स्टॉक है उसमें आप देखेंगे बहुत ज़्यादा लोग अपना पेशेंस खो रहे हैं। तो IRFC में अगर देखें तो वहाँ पे आपको यही चीज़ देखने को मिलेगी और यही चार्ट पैटर्न भी देखने को मिलेगा कि शेयर मार्केट में आने के बाद कभी तेजी में कभी गिरावट में, लेकिन आप देखेंगे इसी तरीके से जो शुरू शुरू में शेयर आते हैं जिनमें प्राइस आपको एक पेनी स्टॉक की तरह देखने को मिलता है, एक्चुअल में वो पेनी स्टॉक नहीं होते हैं, लेकिन वहाँ पर लोग बहुत ज़्यादा इसी आस में ट्रेडिंग करते हैं। जैसे कि मानो आज पैसा लगाया और अगले हफ्ते उठे तो करोड़ों रुपए आपके अकाउंट में आ गए। तो इस तरीके से दोस्तों नहीं होता है मार्केट में भी। अगर आप देखेंगे किसी ने भी करोड़ों रुपए यहाँ से अगर बनाए हैं तो उसने करोड़ों रुपए बनाने के लिए कितना ज़्यादा अपना टाइम दिया है, किस पेशेंस के साथ वो उसमें रुका रहा है। अगर आप बात करें कि विप्रो में जिस तरह से दस हज़ार रुपये एक हज़ार करोड़ में बदल गए। तो उस एक हज़ार करोड़ के लिए उन्होंने क्या सेक्रीफाइस किया? अपना पेशेंस बनाए रखा, अपना टाइम, और बीच में कभी भी उन्होंने वहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग भी नहीं की। अगर वो चाहते तो उन्हें लगता कि आज मुझे 100 करोड़ रुपए मिल रहे हैं, मैं 100 करोड़ रुपए अपने निकाल के बैठ जाऊँ, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया और आज वो करोड़ों रुपए सिर्फ डिविडेंड के तौर पे कमा लेते हैं। तो वहाँ पर क्या चीज़ है कि उन्होंने पेशेंस के साथ बने रखे। ऐसा नहीं है कि सिर्फ उन्होंने ही उस आईपीओ में इन्वेस्ट किया था फर्स्ट टाइम। हर कोई आईपीओ लेता है तो आपने भी बहुत से आईपीओ में इन्वेस्ट किया होगा, मैंने भी किया, बहुत से लोगों ने किया, और उस टाइम भी विप्रो में और भी लोगों ने इन्वेस्ट किया होगा, लेकिन हर किसी ने इतना लॉन्ग टर्म का वेट नहीं किया और इतना ज़्यादा पेशेंस के साथ इंतजार नहीं किया, ना गिरावट में उसके साथ पेशेंस अपना खोया, ना उसके साथ अपनी दोस्ती तोड़ी और ना ही बड़ी तेजी में वहाँ से अपनी प्रॉफिट बुकिंग करी। तो यही होता है कि आपको कंपनी के साथ एक दोस्ती बनानी होगी, उसके रिश्तों को समझना होगा, उसके बिजनेस को समझना होगा, उससे प्यार करना होगा, तभी आप एक अच्छे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बन सकते हैं। और मार्केट से अगर करोड़ों रुपए बनाने की बात है या बहुत बड़ा मुनाफा, तो वो ट्रेडिंग में पॉसिबल नहीं है। ट्रेडिंग एक अलग चीज़ है। जैसे कि आप सोचे कि सोने की मुर्गी जो अंडा देने वाली है, तो वो होता है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग वाला जो इन्वेस्टर होता है वो अंडे पे खुश रहता है, और जो ट्रेडर होता है वो सीधा मुर्गी खाना चाहता है। तो इसीलिए देखेंगे कि मुर्गी वाला कभी सक्सेसफुल नहीं रहता इतना जितना आप देखेंगे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग वाला सक्सेसफुल रहता है। अगर आप बात करें तो डी मार्ट के जो फाउंडर हैं, आप उनकी बात ले लीजिए, दमानी जी की, तो उन्होंने क्या करा, पहले वो ट्रेडिंग करते थे, उन्होंने वहाँ से बहुत पैसा कमाया, लेकिन उन्हें बाद में पता लगा कि ट्रेडिंग से इतना पैसा नहीं बनाया जा सकता। फिर वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बने, फिर उन्हें वहाँ से लगा कि अगर इससे भी ज़्यादा पैसा कमाना है तो बिजनेस करना होगा। तो आप क्या कर रहे हैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग से, आप भी एक तरह से बिजनेस ही कर रहे हैं, क्योंकि आप बिजनेस में ही पैसा लगा रहे हैं। तो दोस्तों अपनी इसी सोच के साथ चलिए। शेयर में अगर बात करें तो आप अभी इसके बावन वीक को हाई को जल्द ही तोड़ते हुए देखेंगे, तो इसके साथ बने रहिए। और बहुत ही अच्छी कंपनी है। आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक बटन जरूर दबाइएगा। और ये मैंने कोई भी ऐसी बातें यहाँ पर नहीं की हैं, आपको कुछ ना कुछ समझाने के लिए और सिखाने के लिए ये चीज़ें आपको बतानी पड़ती हैं, कभी-कभी माइंड से निकल जाती हैं जो कि आपको वापस से याद आ जाएं। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए।